मेरे नाम विवेक और आप देख रहे हैं विवेक मन गेमर चैनल आज मैं आपको बताऊंगा देखिए बिल्कुल सिंपल सी बात है अगर आप अपने फोन के थ्रू अपना लैप्टोप करना चाहते हैं अगर अगर आप अपने लैप्टोप में करना होता है पर फिर भी आपको काम बढ़ जाता है बाहर जाते हैं तो आप यहां पे घर बैठे आपका लैप्टोप होने उस पर क्या काम हो रहा है क्या नहीं हो रहा है आप वहर यहां पे देख सकते हैं without any type of problem तो आपको करना क्या होगा आज सारा कुछ इस वीडियो में कवर होगा अगर आप ज़्यादा वैब ब्राउजिंग करते हैं मीन्स टू से अगर आपको ज़्यादा ब्राउजर में जो काम होता है वो करना होता है तो multi web आप यहां पे करते हैं तो फिर आप अपने laptop पीसी या फिर कुछ भी आपके पास उसके थुरू आप फोन में एकसेस कर सकते हैं तो फुल अकसेस फोन को दे सकते हैं किस प्रकार कि सार इस वीडियो में कवर होगा तो एन तक देखते रहाणा तो चलिए वीडünüz शिव करते हैं आपको अपना जो फोन है आपके पास उस पे पहले सबसे पहले play store open करें play store open करने के बाद chrome remote desktop जो यहां पर लिखा है वो सर्च करें और उसे download कर लें उसके बाद simply आपको open करना है यही चीज आपको अपनी PC में भी यहां पर open कर लेनी है जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं मैंने chrome remote desktop जो भी extension होता है chrome browser में उसको आपको open कर लेना है यह आपको simply google में सर्च करना है chrome remote desktop और PC so यहां पर got it पर click करेंगे so got it पर click करने के बाद आप जैसे ही अपने phone में देखेंगे आप सबसे पहले यह desktop जो लिखा है इसे आप अपने laptop के नाम से match करें match करना है तो फिर आपको यहां पर okay दवाना है okay करने के बाद और एक और बाद ध्यान में रखनी है जिस mail के थुरू आप अपना chrome remote desktop चला रहे हैं उसी mail के थुरू आपको यहां पर connect करना है तो देखे यहां पर मेरा PC जो है यहां पर landscape mode में कर लेता हूं कि कनेक्ट हो चुका है और यहां पर देखे मैं बैक करूंगा बैक हो चुका है तो इसी प्रकार आपको अपने laptop के साथ phone connect करना है तो I hope so that आपको यह video जो है काफी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करते है जाना और गुडबाई have a nice day